देखिए यहाँ पर क्वेश्चन दिया गया है, लंबाई एल और द्रव्यमान एम की एक छड़ को टी बराबर जीरो पर एक छोर पर मूल पर स्थिर करके एक्स अक्ष के अनुदिश रखा जाता है। देखिए यहाँ पर जो दिया हुआ है क्वेश्चन में, उसको पहले आप देखिए। यहाँ पर यहाँ पर ये आपका एक रॉड है और ये देखिए रॉड है ये ना, इस तरह रॉड है और इसको जो है कि टी इक्वल टू जीरो पर एक छोर पर मूल बिंदु पर, मूल बिंदु मान लीजिए यहाँ पर ये मूल बिंदु है, ये ये आपका मूल बिंदु है, पर स्थिर किया हुआ है। तो मान सकते हैं कोऑर्डिनेट एक्स जीरो और इसको ले सकते हैं वाई जीरो। यहाँ पर टी इक्वल टू जीरो है, ये है तीनों है ना। आ, यह धनात्मक जेड अक्ष से देखने पर मुक्त छोर पर एक सदैव छड़ के लंबवत कार्य करने वाले एफ के कारण जेड अक्ष के परितः एक्स वाई तल में वामावर्त घूर्णन करता है। टी समय बाद हमको निकालना है। देखिए ये आपका फोर्स देखिए इस तरह लग रहा है, फोर्स इस डायरेक्शन में ये लगाया जा रहा है फोर्स, और ये आपका एल लेंथ है इस रॉड का, है ना, एल लेंथ है इस तरह। और टाउ बराबर क्योंकि टॉर्क लगेगा इसके अबाउट घूम रहा है, है ना, ये एंटी क्लॉकवाइज में है, तो यहाँ पर टाउ बराबर क्या लिख सकते हैं, आई अल्फा लिख सकते हैं। टाउ क्या होगा, एफ हो जाएगा और परपेंडिकुलर डिस्टेंस हो जाएगा ये। और छड़ का, रॉड का इस एंड के अबाउट क्या होता है, M L square by three, है ना, और ये अल्फा हो गया। अल्फा का मान हम निकालेंगे तो क्या होगा, three F L थ्री एफ एल बटा M L square, M L square. देखिए एक एल कटेगा, है ना, एक एल कट जाएगा, वहाँ से भी हम लोग काट सकते थे। तो ये हो जाएगा अल्फ़ा इक्वल टू, ये हो जाएगा आपका थ्री एफ बटा एम एल बच जाएगा। अब देखिए टी टाइम बाद हम लोग को निकालना है कोणीय वेग angular velocity, omega omega naught plus alpha T. तो ये देखिए आपका जीरो है इनिशियली रखा हुआ था, ओमेगा इक्वल टू कितना होगा अल्फ़ा टी। तो ओमेगा इक्वल टू लिख सकते हैं, अल्फ़ा कितना है three F F three F L और टी से मल्टीप्लाई हो जाएगा बटा थ्री एफ एल तो कट ही गया है, एल तो कटे three F by M L हो जाएगा। फाइनल आंसर लिख दे फिर से अच्छे से, ओमेगा बराबर थ्री एफ टी बटा एम एल, ये आपका आंसर हो जाएगा, है ना, ये आंसर हो जाएगा, है ना। ये इस तरह देखिए इसमें कोई तरह की दिक्कत नहीं होना चाहिए। Three F L by M L ये आपका करेक्ट ऑप्शन है ना, कलर नहीं दिखाई पड़ रहा है, तो ये आपका ऑप्शन हो गया three F T by M L, ये एम एल है। और ऊपर में आंसर स्पष्ट लिख दे, omega equal to three F T by M L, है ना, एम एल ये हो गया। इस तरह हम लोग करते हैं, तो इस तरह हम लोग बनाएंगे।